चलो आज अंडे से हम कुछ अलग बनाएंगे, स्पाइसी डेविल्ड एग। सबसे पहले अंडे उबाल के उसके चार भाग करेंगे और उसके लिए बैटर तैयार करेंगे। कटोरी में लेंगे हम कैजुन ब्रीडिंग पाउडर। मेरे पास रेडीमेड पाउडर था, आपके पास घर पे मैदा कॉर्नफ्लोर होगा उसका यूज कर सकते हैं। साथ में डालेंगे हम पासली चॉप, रोस्टेड वाइट तिल डालूंगा और क्रैश पेपर, काली मिर्ची का पाउडर डाल के मिक्स करेंगे इसको। उसके बाद ऐड करेंगे उसमें थोड़ा सा नमक। मेरे पास मैंने नमक नहीं डाला, मेरे पास रेडीमेड पाउडर था तो मैंने नहीं डाला है, आप डाल सकते हैं। और पानी डाल के इसको घोल को अच्छे से मिक्स करना है। पानी स्लो स्लो डालना है, आराम से डालना है ताकि इसमें लम्स ना बने। अब घोल रेडी हो गया है, इसमें अंडे डालेंगे हम। अच्छे से कोट करना है ये बैटर में। अभी आप देख सकते हैं मैंने बैटर को अंडे पे लपेट लिया है। तेल गरम करने रखा है मैंने, तब तक गरम होता है हम उसके लिए सॉस तैयार करेंगे। जलपेनो लेंगे, उसको फाइन चॉप करेंगे, बारीक काटेंगे एकदम। लाल, पीला और हरा तीनों कैप्सिकम हम लेंगे। शिमला मिर्ची को अच्छे से चॉप करना है और साथ में डालना है हमने धनिया बारीक कटा हुआ, थोड़ा सा काली मिर्ची का पाउडर, थोड़ा सा वाइट पेपर पाउडर और नमक डालेंगे और फिर मिक्स करेंगे अच्छे से। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा हॉट सॉस। मैंने सिराचा सॉस यूज किया है, ये थाई सिराचा सॉस है। और इसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर थोड़ा सा ग्रीन चिल्ली स्पाइसी करेंगे थोड़ा इसको, थोड़ा लेमन जूस डाल के खट्टा हो जाएगा, सारनेस आ जाएगा हमारे सॉस में। और आप फिर से इसको मिक्स करेंगे। अब इसको रख देंगे हम साइड में, थोड़ा सा टमाटो केचप डालेंगे और साइड में रख देंगे। तेल गरम हो गया है, अभी अंडे को हम फ्राई करेंगे। एक एक करके डालना है और अलग-अलग ही डालना है, नहीं तो चिपक सकते वो एक दूसरे के साथ में। और अभी देख सकते हैं आप फ्राई हो रहे हैं हमारे डेविल एग, फ्राई हो गए हैं। अभी हम इसको एक प्लेट में अलग निकाल के रख देंगे। प्लेटिंग करेंगे इसके लिए एक प्लेट लेके उसमें सलाद के पत्ते रख देंगे नीचे से, अच्छे से अरेंज करना है। और फिर सलाद के ऊपर से डेविल एग को रखेंगे अरेंज करके। अभी आप देखिए अंडे पे हमारे वाइट तिल और बैटर पूरा अच्छे से दिख रहा है। जो हमने सॉस रेडी किया था अंडे के ऊपर से अच्छे से फैला देंगे। जब हम इसको खाएंगे तो अच्छा सा अंडे के साथ में सॉस का फ्लेवर आ जाएगा अपने को, स्पाइसी स्वीट। अभी ये मैंने बाल्समिक विनेगर का ग्लेज बनाया था, साइड में गार्निश करूँगा इससे और थोड़ा सा गार्निश में बारीक कटा हुआ धनिया डालूँगा और थोड़ा सा वाइट तिल। अभी ये रेडी हो चुका है डेविल एग हमारा। पसंद आई तो घर पे तैयार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। Thank.